नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमेशा की तरह फिर से लेकर आए हैं जनरल नॉलेज के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि मेरे चैनल पर केवल जनरल नॉलेज के वो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आता हूं जो क्वेश्चंस डिफेंस के एग्जाम्स में आते हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, किस स्वतंत्रता सेनानी को पंजाब केसरी कहा जाता है? ऑप्शंस हैं भगत सिंह को, ऑप्शन बी बंकिम चंद्र चटर्जी को, ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी को एंड लाला लाजपत राय को। तो दोस्तों पंजाब केसरी कहा जाता है लाला लाजपत राय के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा लाला लाजपत राय। क्वेश्चन नंबर दो है, भारत की स्वतंत्रता में योगदान देने वाले प्रमुख नेता थे। ऑप्शन हैं आपके गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, लाला लाजपत राय या फिर उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जी हाँ दोस्तों, भारत की स्वतंत्रता में योगदान देने वाले जो प्रमुख नेता थे वो ये तीनों ही थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, रहनुमाई सभा की स्थापना किसने की? ऑप्शंस हैं दादा भाई नौरोजी ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने, सुभाष चंद्र बोस ने या फिर लाला लाजपत राय ने। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी। रहनुमाई सभा जो थी दोस्तों उसकी जो स्थापना की थी वो की थी दादा भाई नौरोजी ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? ऑप्शंस हैं महात्मा गांधी ने, ऑप्शन बी भगत सिंह ने, ऑप्शन सी मोहम्मद इकबाल ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा दिया था वो दिया था आपके लिए मोहम्मद इकबाल ने। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही answer option C Mohammad Iqbal. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, करो या मरो का नारा किसने दिया? ऑप्शन हैं आपके महात्मा गांधी ने, सरदार पटेल ने, लाला लाजपत राय ने या फिर भगत सिंह ने। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए महात्मा गांधी ने। जी दोस्तों, करो या मरो का जो नारा दिया था वो दिया था महात्मा गांधी ने। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा option A Mahatma Gandhi. Question number six की तरफ चलने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे Telegram Channel से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, काकोरी कांड में फांसी की सजा से कौन बच गया था? ये दोस्तों कौन बच गया था, यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, कौन बच गया था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऑप्शंस हैं चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, पंडित मोतीलाल नेहरू या फिर Madan Mohan Malviya. Question number six का सही आंसर होगा आपका option A Chandrashekhar Azad. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, नेहरू राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ, यह कथन किसका था? तो दोस्तों ये किसने कहा था कि नेहरू जी जो हैं वो राष्ट्रभक्त हैं और जबकि जिन्ना है वो एक राजनीतिज्ञ हैं, ठीक है। तो ये कथन था दोस्तों मौलाना आजाद का, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा आपका option D Maulana Azad. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित करने, पारित होने के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? भारत छोड़ो प्रस्ताव जब पारित हुआ था उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शंस हैं मौलाना अबुल कलाम आजाद, महात्मा गांधी, सरदार पटेल या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए मौलाना अबुल कलाम आजाद। जब भारत छोड़ो आंदोलन पारित हुआ था प्रस्ताव, तो उस समय जो कांग्रेस के अध्यक्ष थे वो थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली क्या है? तो जैसा कि आप सभी को पता है जो भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था वो अठारह सौ सत्तावन में हुआ था और उसके लिए लीड किया था झांसी की रानी महारानी लक्ष्मीबाई ने, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न ये है कि जो अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई थी उनका जन्म स्थान क्या है? ऑप्शन है आपके झांसी, लखनऊ, वाराणसी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी वाराणसी। जी हाँ दोस्तों, स्वाधीन जो महारानी लक्ष्मीबाई थी उनका जन्म स्थान वाराणसी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए उन्नीस सौ सत्रह में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौदह में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकतीस में या फिर उन्नीस सौ पंद्रह में। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकतीस में। तो ये थे दोस्तों आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना और अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर जरूर करें। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching. लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ कि ये जो दोस्तों वीडियो थी ये केवल डिफेंस के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप I T B P, army, air force, navy, R P F, C R P F, C I S F जो भी डिफेंस की फोर्सेस हैं, अगर आप इनमें से किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये चैनल बहुत ही ज़्यादा बेस्ट चैनल है। यहाँ पर आपके लिए डेली आठ बजे आपको वीडियोस मिलती रहती हैं जनरल नॉलेज की और उनकी पीडीएफ भी हमारे चैनल के द्वारा आपको फ्री में उपलब्ध कराई जाती हैं, ठीक है। तो अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ भी चाहिए तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses को ज्वाइन करके उनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।